राजीव, ज्योति कुमार सिंह जी ये कह रहे हैं जो 10 राज्यों का, 10 राज्यों के इलेक्शन का अगर जम्मू कश्मीर में होते हैं तो 10 राज्य हो जाएँगे, अगर इनका परिणाम आता है तो वो उसको इतनी तवज्जो नहीं दे रहे हैं, वो कह रहे हैं 24 में ही फैसला करेगी 140 करोड़ की जनता।
सन्नाटा होगा, ये अच्छी तरीके से जानते हैं।
देखिए विपनेश, ये सब सियासी दलों के पैतरे हैं।
हम्म।
यही भारतीय जनता पार्टी के नेता अगर त्रिपुरा में चुनाव जीतेंगे तो वो कहेंगे कि विपक्ष के हिंडनबर्ग की रिपोर्ट, अडानी और राहुल गांधी का चिल्लाना देखिए, जनता ने हमें मैंडेट दे दिया, हम ये कहाँ पहुँच गए। अगर यही लेफ्ट कांग्रेस या भारतीय जनता पार्टी बहुमत नहीं पाएगी तो विपक्ष के नेता कहेंगे कि देखिए अभी तो ये आगाज है 2013 का, और 2023 में अंजाम देखिए 2024 में क्या होगा, पहला ही स्टेट BJP से छिन गया। तो ये तो जब जैसी परिस्थितियाँ आती है सियासी दल उसी हिसाब से बोलते हैं। आप देखती नहीं है 11 बजे तक बोलते हैं कि अभी तो शुरुआती रुझान आ रहे हैं और 1 बजे बोलते हैं कि जनता का फैसला सर माथे पर। तो ये आप पॉलिटिकल पार्टी के लोगों की बात अलग है, लेकिन देखिए कुछ चीज़ें हैं जो जनता के लिए या हमारे लिए या सबके सामने सवाल है। अभी कल ही की बात है, अब कम लोग इस खबर को जानते होंगे, डीबी पावर कंपनी, बिजली कंपनी का अधिग्रहण अडानी ने पिछले साल, Adani Group ने उसका एक साल पहले अधिग्रहण करने का ऐलान किया था। 7017 करोड़ रुपए की सिर्फ डील थी। आपको मालूम है कि लाखों करोड़ अडानी दुनिया के किस नंबर के थे, देश के किस नंबर के उद्योगपति अभी कुछ एक महीने पहले तक थे। 7017 करोड़ की वो डील फाइनल नहीं हो गई हुई और Adani Group ने अपने पैर पीछे खींच लिए। क्या हिंडनबर्ग की रिपोर्ट और उस पर जो संसद में बवाल, अगर ये नहीं हुआ होता तो क्या 7000 करोड़ रुपए की डील Adani Group नहीं कर पाता?
हम्म।
ये एक, एक, एक इसका असर आप समझिए, इसका असर देखिए और ये असलियत देखिए कि 7017 करोड़ पीनट के भी बराबर नहीं है Adani Group के लिए।
बिल्कुल।
लेकिन ये सारा बवाल होने की वजह से वो कल ही Adani Group ने ये डिक्लेयर कर दिया कि वो इस डील से पीछे हट रहे हैं, वो डील टूट गई, जो पैसा देने का समय था वो डील टूट गई। तो ये असर है। और दूसरी बात, Adani Group या Gautam Adani अब किसी सरकार के मोहताज नहीं है। पहली बात तो ये आपको ये समझना चाहिए कि अडानी और अंबानी पर आप हमला करते हैं, अडानी और अंबानी अगर कमजोर होते हैं तो देश कमजोर होगा, इनके हिलने से देश हिलेगा। अब आप ये इस मुकाम, इस पायदान तक पहुँच चुके हैं कि इनको बचाना देश की सरकारों का, देश के लोगों का काम। आपको मालूम है कि अंबानी फैमिली में जब विवाद हुआ था दोनों भाइयों में, तो तब एक तरह से आ, सरकार चाहती थी कि इसका बंटवारा हो जाए, विवाद हो जाए, सही हो जाए, क्योंकि ये केवल एक उद्योगपति नहीं है, लाखों निवेशकों ने इनमें पैसा लगाया हुआ है और लाखों लोग इसी देश के हैं, पूरी अर्थव्यवस्था की धुरी है, सारे इंफ्रास्ट्रक्चर के सारे प्रोजेक्ट, बड़े प्रोजेक्ट्स इन्हीं लोगों के पास हैं।
बिल्कुल।
जित, जितनी भी चीजें आप देखें, देश के विकास का पहिया बहुत कुछ इन्हीं लोगों की वजह से घूम रहा है। तो बात यह है कि सियासी लड़ाइयों में हमारे उद्योगपति जो बड़े और सिरमौर उद्योगपति, अगर उनका नाजायज नुकसान होता है तो देश का नुकसान होता है। लेकिन सवाल यह है कि जो कंपनी अगर आर्थिक रूप से इतनी मजबूत थी तो ये सियासी विवाद होने की वजह से सात हजार करोड़ रुपए की डील नहीं कर पाई, ये भी एक अपने आप में सवाल है। लेकिन बात फिर वही उठती है कि इसके लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर भ्रष्टाचार के कीचड़ उछालकर क्या विपक्ष देश की मन स्थिति को बदल सकता है या इसको 2024 के चुनाव तक ले जा सकता है?
हम्म।
क्या इस देश का आम नागरिक ये मानने के लिए तैयार हो सकता है जो विपक्ष के आरोप है? ये सबसे बड़ा सवाल है।
बिल्कुल राजीव, यही सवाल है कि मुद्दा आगे कितना सस्टेन कर पाएगा और विपक्ष कितना इसको अपना मजबूत हथियार बनाकर रख पाएगा।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.